बेटा यहां पर प्रवचन चल रहा है, जैमिनी ए गुरुजी रोज रोज वही काम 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 काम, कामना वासना का हमें है ही नहीं है तो हम क्या सुने रोज एक ही बतिया। इतने देर में हम थोड़ा काम कर देते हैं, थोड़ा प्रसाद बना देते हैं। आदित्य पांडे, जब प्रवचन हो तो प्रसाद बने, जब गुरुबाणी हो तो कोई झाड़ू लेके निकल जाए। ये चीज मैं जानता हूं। अब क्या रोज सुनना है एक ही चीज, एक ही बात, money and sex, money and sex, money and sex, फालतू चीज। ये कोई प्रवचन है? ये दोनों समय ऊपर उठ गए। वाह भाई बाहर घटोतरे लाल, ढप चोतरों, ठाकुरों, सतपुटरी, हम ऊपर उठ गए। अच्छा, व्यास जी ने कहा वाह बेटा। तो व्यास जी प्रवचन करने लगे, काम बहुत मुश्किल है। एक बार विश्वामित्र को मेनका ने बहका लिया। अम, पु, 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 पु। ए गुरुजी रोज एक ही कथा, अभी टाइम नहीं है। कहां जा रहे हो? आश्रम भी देखभाल करना है, आपका तो काम है बैठ के सोफा पर टटर करना। प्रसादवा कैसे बना था तुम्हें पता हो, तू बनावत हुआ गुरु बनल हुआ नहीं था, हाँ नहीं था, हाँ नहीं था, हाँ नहीं था। गए जैमिनी, हम प्रवचन नहीं सुनेंगे, काम करेंगे उस समय में। वासना के ऊपर चल रहा था कि मनुष्य को वासना कैसे दबाती है। आप लोग भी नहीं हैं, इनको तो घूम फिर करके हम ही लोग पे प्रवचन सब आ जाता है। ये कौन कथा है भाई? कोई रामायण शुरू हो, महाभारत हो, भागवत हो, चैतन्य महाप्रभु हो, दुनिया में कितना अवतार हो जाए, लेकिन ये हमारे ऊपर, हम ही लोगों के ऊपर, इनके लिए अवतार भी नहीं है एक दो ठो कि विशुद्ध कथा सुना में राम का, घुस जाएंगे हम लोग उसमें। इनको इतना ही आता है। हमार कथवा बिना इनकर कथवा पूरा न होई, हमें घुसई है। बतावा भगवान के कथा में हमें का लावत हुआ बताओ। और भागे जैमिनी उठ के, और रात का समय जैमिनी अपने कुटिया में गुरुजी का दिया हुआ कुछ अपना वचन बांच रहे थे, और एक मधुर सी आवाज आई, लता मंगेशकर से भी मधुर, खट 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 खट, knock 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 knock, कोई है?
कोई है क्या? बाहर बहुत बारिश हो रही है, मैं अकेली जवान।
ये बोलने का क्या जरूरत है जवान? अरे बारिश है, तेरे को बचना है तो बच, अकेली जवान।
हाय, कोई मुझे शरण देने वाला नहीं है। नॉक नॉक नॉक,
कौन? हे देवी कौन हो? मेरा नाम ये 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 ये, मैं अकेली हूं, बारिश में भीग रही हूं।
क्या रात्रि रुकने का स्थान मिल सकता है? बस एक रात्रि।
नहीं नहीं नहीं, स्त्रियों से दूर रहना है, मेरे गुरुजी ने कहा है, स्त्रियों को स्थान नहीं मिलता।
हे स्वामी जी, आप स्त्री पुरुष क्यों देख रहे हैं? मैं एक शरीर हूं, भीग रही हूं, कृपा करके स्थान दे दें। शरण में आए हुए का त्याग न करो नाथ।
सोई नाथ के भीतर तो एकदम अनाथ हो गए नाथ उस समय। अरे बाप रे बाप, इतना प्यार से नाथ, इतना प्यार से तो आज तक प्रीति मुझे नहीं बोली। वो जो सम-, वो जो साथ जो काम करने वाले हैं उतना प्यार से बोलते हैं, उतना तो प्रीति वो जाते के साथ लड़ने लगती है। सो नाथ फुरफुरा गए गुरु ज्ञान लेके। तो अंत में नाथ ने कहा वो सामने कुटिया है, चले आते हैं मुंह उठा के। आज तक ये समझ में नहीं आया मुझे। हैं, लोग कहते हैं, चले आते हैं मुंह उठा के, तो क्या मुंह रख के आ जाएं घर में? अरे पूरा शरीर एक साथ जाएगा कि मुंह रख के चले आए? चले आए पेट लेके। कई आदमी कहे पे-, पेट लेके चले आए, कोई खाता है तो। तो भैया आपके पास ऐसा कोई नियम है क्या? अगर खुलता हो गाड़ी के चक्के की तरह रखवा दीजिए, हम तो अपने ही परेशान हैं, भेज दें रिपेयरिंग के लिए। जहां घाव हो, जहां मुश्किल हो, जहां जो अंग गड़बड़ हो, नट बोल्ट खोलवाए भिजवा दिए डॉक्टर के पास, डॉक्टर हाथ का इलाज करते रहो, दो दिन बिना हाथ के रहेंगे भी, ठीक करके भेज देना। चले आए मुंह उठा के, जाओ सामने कुटिया में रखना, कुंडी बंद कर लेना और ध्यान दो कोई खटखटाए तो मत खोलना। पता था जैमिनी को भी कि आश्रम अपना है, दिल का हाल सुने दिल वाला, सब एक ही जैसे थाली के चट्टे बट्टे होंगे।
भाई यहां इतने लोग हैं और कोई आवे वो कहें कि जाना और दरवाजा बंद कर लेना, तो बोलेगा दरवाजा बंद कर लेना, बोले नहीं तो आप क्या खतरा है, अरे मेरे से तो नहीं भाई, लेकिन बाकी लोगों को मैं जानता हूं। तो अंत में जैमिनी ने कहा, सुन सुमुखी कन्या, मैं भी कहूं तब भी दरवाजा मत खोलना। व्यास जी के शिष्य थे, उनको पता था कि काम का वेग, काम का ज्वर क्या होता है। भगवान शंकर भी अपनी मृगछाला खोल के दौड़ पड़ते हैं, नारद इत्यादि भी पता नहीं बौराए घूमते रहते हैं। कितनी वेग है काम में, इसलिए कहा कि मैं भी अगर कहूं तो मत खोलना। तो मैं भी कह रहा हूं, मैं भी कहूं तो मत खोलना। हां, अगर खुद आत्महत्या कर रहे हो पंखा में और कहूं कि मत करो, तब खोल देना भाई। कि नहीं गुरुजी कहें कि आज मर जाना है, खोलना नहीं। तुम लोग एक से एक आदमी हो। कोई दरवाजा ही बंद कर लेता है, कोई बाथरूम में गाने लगता है, एकदम छेड़ देता है पूरा तराना। कोई कोई साधारण रूप से ऐसे हिंदी बोलता है, कमरा बंद करते बांग्ला बोलने लगता है, कोई किसी के उड़िया निकलने लगते हैं। अद्भुत अद्भुत, पता नहीं कौन सा भूत आता है। विक्रम बेताल, बेताल पचीसी। तो रात्रि भई, अर्धरात्रि में ये तो गई,
मैं अकेली।
अब सब भूल गए, बस बार बार यही गूंजे, मैं अकेली, मैं अकेली, मैं अकेली, तो मैं भी तो अकेला हूं। एक घंटे बाद याद आया इसको कि अरे वो अकेली, मैं भी अकेला, आज दुकेले हो जाएंगे। वाह, कैसी रची विधाता ने जोड़ी। अब अजय धीर ही हो तो, तो ये कह दे गुरुजी सपना में आके बोले कि उससे विवाह करना है, वो तो इतना भी कह दे कि दिव्य सफेद वस्त्र में आए माला पहने हुए गुरुजी, अरे हे पुत्र, इस कन्या का पाणी ग्रहण करो। मैं सब कर सकता हूं, गुरु आज्ञा का विरोध नहीं कर सकता। और डायरेक्ट आज्ञा तो विरोध कर भी दूं, हरिश्चंद्र की तरह सपने में आए थे, इसको तो मैं पूरा करूंगा चाहे कुछ भी हो।
कुछ खबर नहीं यहां क्या हो जाए। तो मैं अकेली निकले रात में, मैं अकेला, और जाके खटखटाए,
कौन?
मैं हूं जिसने तुम्हें जगह दिया था, जैमिनी, खोलो।
पर हे ऋषिवर, आपने ही तो कहा था मैं भी आऊं तो मत खोलना।
अरे सब पुरानी बात याद मत रखो, अभी जो नया कह रहा हूं वो मानो।
बोला, नहीं नहीं, जिस समय शरण दिया था जो कहा था वही मानूंगी।
हम खोलोगे कि नहीं?
नहीं नाथ।
नाथ कह रही हो, खोल भी नहीं रही है। और बेचैन हो गए। जैमिनी, वैषम्य पायन, ये चारों वेद के, वेद पहले एक ही था, आप्तवचन कहते थे। महर्षि व्यास ने इसे चार भागों में बांटा और अपने एक एक शिष्य को दे दिया। आह, पहले की परंपरा कैसी। गुरु अपने शिष्यों को एक एक धर्म ग्रंथ देता है कि तुम इस वेद के प्रणेता बनो। चार भागों में बांट दिया। आज मैं बांट दूं अगर चार भाग में भागवत या चालीस भाग में आप लोगों के बीच कि तीन अध्याय तुम्हारा, तो लोग कहेंगे बाकी ये आश्रम है, ये सब, ये जो ट्रस्ट वगैरह में माल पानी है वो वाला गुरुजी, ये कोई हिस्सा है? तीन अध्याय बांट दिए। अरे इतना तो बत्तीस रुपए में जाके गीता प्रेस से हम खरीद लेते पूरा का पूरा भागवत। हाँ नहीं था, इतना सेवा के बाद तीन अध्याय ले लीजिए। वैषम्य पायन जैमिनी सबको एक एक वेद दे दिए कि आप इस वेद के प्रणेता, इस खंड के प्रणेता, इस खंड के प्रणेता। वेद चार नहीं, वेद एक ही है। भगवान की श्वासों से निकली हुई वेद एक है। वेदव्यास महर्षि जी ने अपने शिष्यों में चार खंडों में से बांट दिया, तो चार वेद हो गए। तो ऐसे जैमिनी जो वेद के प्रणेता हैं, साधारण नहीं है, लट्टू छाप, वेदज्ञ श्रुतज्ञ, पर काम का जोर, वेग और मूल में छिपा गुरु का अपमान। गुरु जब प्रवचन कर रहे थे, कामशास्त्र के विषय में बता रहे थे, तो उस समय कहा रोज तो इनका बस एक ही है, इनका रिकॉर्ड अटक गया है, इसी पर चर्चा, काम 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 का, और कोई कथा ही नहीं इनके पास। देखे काम काम काम, ये तो मैं सुना हूं जी, पिछली बार भी यही सुने थे, पिछले गुरु पूर्णिमा में यही हुआ था, ये हम सुन चुके हैं। जैमिनी इतने बड़े प्रणेता, इतना बड़ा ऋषि, मूल में इग्नोरेंस ऑफ गुरु। सती ने इग्नोर किया गुरु को, सती ने इग्नोर किया राम कथा का, उसका परिणाम धू धू करके अग्नि में लपट बन गई। आज की जिंदगी होती तो बर्न केस बोला जाता, आत्महत्या विशुद्ध। पुरानी भाषा इसलिए योगाग्नि में खुद को भस्म कर लिया। सीधी सीधी हवन की कुंड जल रही थी, हमारे आपके जैसे थोड़ी हैं आजकल के हवन कुंड। अब लकड़ी कहां और घी कहां कि इतना बड़ा कुंड आदमी बनावे, वो तो बटोलो ही इतना बड़ा आजकल खरीद के ले आ रहे हैं, खा उससे ज्यादा रहे हैं, उतने में दाल खा जाते हैं जितना बड़ा इनका हवन कुंड है। अब पहले हवन कुंड, आ, दस दस हजार ऋषि बैठे हैं, चल रहा है। बोले आकाश तक अग्नि की लपटें उठती थी, इंद्र घबरा जाता था। ऐसे हवन, ऐसे यज्ञ, उस यज्ञ की कुंड में, वेदी में अपने पिता, अपनी बहनों और अपने परिवार का अपमान, भयंकर अपमान आई थी सती। अपने घर में, पिता के घर में यज्ञ चल रहा था, धार्मिक आयोजन चल रहे थे। भगवान शंकर जो गुरु रूप में भी हैं, शिव गुरु, उन्होंने कहा देवी मत जाओ, जाना ठीक नहीं है। तो नहीं, अपने पिता के यहां जाने में बुलाना पड़ता है क्या? भगवान शंकर ने कहा गुरु मत बनो, गुरु मैं हूं। यद्यपि पिता माता सुहृद के घर में अगर न भी बुलाएं तो जाना अनुचित नहीं, परंतु कोई विरोध रखता है वहां पर, शत्रुता रखता है, तब बिना बुलाए कदापि न जाना। यह भगवान शंकर के वचन है, चाहे मां हो चाहे पिता हो, कोई भी। चूंकि तुम्हारे पिता दक्ष मेरे प्रति विरोध रखते हैं, मुझे नंगा कहते हैं, तुम्हें भी खुद पता है, तुम खुद नाराज रहती हो कि मेरे पति को ऐसे ऐसे गंदी बात बोलते हैं, ये नंगा है, घर नहीं है, दरिद्र से विवाह हो गया, श्मशान में कर भस्म लगाए रहता है, कितनी बेइज्जती की थी। इसलिए भले ही माता पिता हो पर वो विरोध रखते हैं मेरे प्रति, मत जाना। पर चली गई, गुरु आज्ञा का उल्लंघन करके, स्वामी आज्ञा का उल्लंघन करके। और उसके परिणाम क्या हुए? अगर चले ही गए तो फिर अपमान सहने का दम रखते।
तब फिर रखते आश्लिष्यम वा पादरताम पिनष्टुमाम, कुछ नहीं मानेंगे, ये नियम भी नहीं मानेंगे, और इतनी तैयारी भी नहीं है कि कितना भी अपमान हो जाए मैं तो अपने कार्य में आया हूं। हनुमान जी की तरह, भैया जितना करना है कर ले, वो हम तो मां जानकी का और तुम लोगों का बल का थाह लगाए बगैर जाने वाले नहीं है, जो करना है करो। तो वो भी नहीं था, तो क्या हुआ? बर्दाश्त नहीं हुआ। माता सती को धड़ाम से कूद गई उसी यज्ञ कुंड में, धू धू करके जल गई, जिंदा जिंदा जीवित अग्नि कुंड में जल गई। हरि कथा का अपमान, गुरु वचनों का अपमान मनुष्य को कहीं के लायक नहीं छोड़ता। मैंने अपने जीवन बहुत देखे साहब, बहुत। और आज वैशंपायन ने, जैमिनी ने गुरु वचनों का अपमान किया। कथा सुनते समय हम क्या सुने, और चली गई वो रात्रि में। और इतने कामांध हुए कि फूस की जैसी झोपड़ी अपनी होती है, पहले तो वही ऋषियों की, नहीं खोला दरवाजा, जब छत पे चढ़ गए, छप्पर उजाड़ डाला। और छप्पर कैसे, पहले छप्पर रखे रहते थे, छप्पर बना के ऐसे रख दिए जाते थे, यही तो होता था, ऋषियों की कुटिया ऐसे ही होती थी। उसको तीन तह होते थे, तो जो छोटा वाला हम लोग का नहीं बना, एक छोटा फिर बड़ा, उसको उठा के और धम्म से कूद गए नीचे, एकदम बेग में थे। अब विलंब के ही कारण स्वामी, रात गुजरी जा रही है। नीचे गिरे और आंख खोला तो देखा दिव्य मुद्रा में उनके गुरुदेव भगवान व्यास ऐसे बैठे हुए हैं, दाढ़ी लगे, आओ पुत्र आओ। वो कहां गई जो नाथ कह रही थी? बोला यही है। नहीं नहीं, एक्चुअल क्या हुआ ना भगवान, वो चिल्ला रही थी कि सांप सांप, इसलिए मैं आया था। जैमिनी ने यह नहीं किया। <laughs> हम तो ऐसे हैं कि गुरु भी सामने अगर गिर गए, साक्षात पकड़ में आ गए, तब भी ऐसा स्टीयरिंग काटेंगे कि गुरु को एक और गच्चा। अरे रहने दे बच्चा, बन सच्चा, सब कुछ होगा अच्छा।
इसलिए क्या हुआ, देखा और जैमिनी चरणों में गिर पड़े, गुरुदेव आप जैसा कृपालु कौन होगा? आज ही प्रातः आपकी वाणी का अपमान किया और आज ही आपने मेरी रक्षा कर ली। देखो, शिष्य को जब गुरु कृपा देखनी होती है ना, तो अभी कुछ किया और गुरु ने आके धो दिया। छह छह महीना से लोग यहां अपराध करके बैठे हुए हैं, अभी तक किसी का निपटारा नहीं है। हमारे में फास्ट ट्रैक कोर्ट चला आता है। ये कौन कोर्ट बनता है हमारे लिए भाई कि तुरंत का तुरंत हमको न्याय मिलेगा? लोगों के छह छह महीने से पेंडिंग है एक एक अपराध, और सुनने के समय नहीं इनके पास। अभी ठीक से तो हम किए भी नहीं गलती और ठुकाई हो गई। भूल गए राम राज्य का तीसरा नियम, उत्तम और अविलंब न्याय। तो जिसके जीवन में गुरु तुरंत अविलंब न्याय कर दे, समझ लेना उसके जीवन में राम राज्य की स्थापना हो चुकी है। देखो, कृपा समझना हो ना बेटा तो दृष्टि रखने पड़ते हैं, और पूर्वाग्रह से ग्रसित होकर, अगर ग्रसित हो तो उनकी कृपा को भी शत्रुता समझोगे, उनकी करुणा को भी तुमको लगेगा मेरे प्रति ज्यादा ही कुछ कठोर है। और यह श्रेष्ठता है। जब गुरु हम पर कठोरता करने लगे तब शिष्य को निश्चिंत हो जाना चाहिए कि अब मेरा काम बन गया, मेरे ऊपर दृष्टि आ गई भगवान की, अब प्रभु की। वरना लंबित मामले भी बहुत सारे पड़े हुए हैं, पर गुरु उचित नहीं समझते। ये लंबित वाले ये न सोचें कि वो भूल गए या बढ़िया है, चुपचाप है। That means गए हो गुरु की निगाह से। तुम्हारी लख चीजों को देखने के बाद भी निर्णय नहीं करते, मुख मोड़ लेते, सुनते हुए भी अनसुना कर लेते हैं लोगों से, जानते हुए भी अनजाने बन जाते हैं। गए उनके रेंज से बाहर। अब कौन करेगा मंगल? उन्होंने ही जब मुख फेर लिया, अब कौन करेगा? जिनके न्याय अविलंब हो गए, तत्क्षण, तुरंत, तत्काल, और वो उस न्याय को, उस सीख को, उस गुरु कृपा को स्वीकार कर ले उसी क्षण, जबकि वो समय गर्मी का समय होता है, ताजा ताजा मामला गर्म होता है, और उसी समय बला के पटाक पटाक पांच थप्पड़, बस हमारे ही ऊपर तो इनका जोर चलता है, हम ही गलती थी। उसी समय निकला, भैया हो गया, भैया मामला बन गया। कैसा? बोला गर्मा गर्म, अरे इज्जत, वन पीस। वो समझ लो गुरु की अभी पूर्ण दृष्टि तुम्हारे ऊपर है, पूर्ण। और इग्नोर करना शुरू कर दिए हैं, अब तो कुछ नहीं बचा। मैं सत्य कहता हूं, मेरी गलतियां जब इग्नोर कर दी जाती थी तो मैं अनाथ समझने लगता था और तत्क्षण उसका फैसला हो जाता। गलतियां, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं गलती नहीं भी करता था, और ये यही तो अहंकार है। गुरु कहते हैं गलती तो गलती, तुम कौन होते ये कहने वाले कि मेरी गलती क्या थी। निर्णय करते, गढ़ते थे तुरंत। अरे चाक पर चढ़ाया है, मिट्टी को रौंदा है, एक एक कंकड़ चुने हैं और चाक पे चढ़ा के और दो दिन छोड़ के सेप देंगे तो हो जाएगा। आठ घंटे में तो मिट्टी सूख जाएगी, अब घड़ा ना बनेगा, सुराही ना बनेगी। इसलिए गीले गीले तुरंत तत्काल ऐसा सेप देते हैं, टक से काट के, ले भैया क्या बना है माल, देख लो। कुम्हार, गुरु कुम्हार शिष्य कुंभ है। इस दृष्टि से भी, केवल मारने और ठोकने से नहीं, इस दृष्टि में भी तत्काल न्याय। जिन पर इतना परिश्रम किया है, उनके सब कुछ निकाले हैं, उनके सब कंकड़ निकाले हैं, उनको मला है, उनको एकदम मलाई जैसा बनाया है, और रख करके ऐ पानी दे करके सुंदर सेब बना के और देख के, अच्छा आ रहे हैं परसों, कहां से? बोला आ रहे हैं थोड़ा आगरा से, तब इसको देखते हैं। तो जैसा बना के छोड़ा ऐसा ही हो जाएगा घड़ा, ऐसे करके चला गया। एक दिन के बाद क्या हुआ, घड़ा आया लौट के, तो और रख दो जाके बाजार में। ये घड़ा कितने का? ये भैया पांच रुपया में। बोला तो अपने बाप के पानी पिलाना, ऐसा मुंह देख रहा है। मैं देखा हूं एक दो घड़ा को, बाकी घड़े ऐसे एक दो ऐसे, हम के देखो इनका मुंह, ध्यान नहीं दिया होगा इनके गुरु ने, काम में निकल गए होंगे, सूख गए बेचारे, पक गए। अब अब ये पोलियो नहीं है कि ठीक हो जाएगा। सब घड़े गोल बैठे हैं ऐसे करके मुस्कुराते हुए। अब एक घड़ा कौन लेवे को? तो गुरु की कृपा है कि तुरंत सेप दे देते हैं गीले गीले में, तत्काल तत्क्षण उसी समय।
और उन्हीं को देते हैं जिन पर अधिकार भी हो या जिन्होंने अधिकार दिया हो। पता है कि ये कुछ कहने से भड़केगा ही और और बुद्धि विनष्ट हो जाएगी, तो कुछ नहीं कहते, चुप हो जाते, चल भैया देखते हैं। गिरे जैमिनी, क्षमा मांगा, गुरुदेव बहुत बड़ी भूल हो गई, हे नाथ। बोला बस कुछ नहीं बेटा, बस सुना कर जब बैठता हूं तो। गुरु मूर्ख थोड़ी है बेटा कि काम के ऊपर 20 क्लास ले रहे हैं, क्रोध के ऊपर 45 क्लास ले रहे हैं, और तुम लोगों को एक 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 पुष्कर से कह रहा हूं, एक सेवा निरंतर ले लो। मूर्ख थोड़ी है, एक ही जगह अटके हुए, रिकॉर्ड अटक गया उनका एक ही जगह पर। पुष्कर से यहां दुष्कर आ गए रास्ते को पार करके, फिर भी एक ही जगह अटके, मूर्ख थोड़े ही हैं। एक जब तक ना अपनाओ बोलते ही रहेंगे, क्योंकि अपना समझते हैं अभी तक। अने मुंह फेर लें तो फिर ये प्रवचन खत्म, ये वाला खत्म, फिर फिर एक वाला खत्म। और जब तक निकल रहा है समझो ध्यान है, दृष्टि है अभी तक। और मोड़ी तो फिर काहे को दृष्टि है, फिर नया चीज कहेंगे, जो सुनना जो तुमको हो पसंद वही बात कहेंगे। तो जैमिनी की इस कथा, वेदव्यास की इस कथा से सुनो, कभी ज्ञान का अभिमान मत करो, कभी सुना हुआ है ये मत समझना, बिल्कुल नित्य नवीन है, नया है, मेरे लिए ही है, आज के लिए।